दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं टोटल दो शेयर्स के बारे में, विकास लाइफ केयर लिमिटेड के बारे में और साथ ही साथ इन्हीं की ही कंपनी विकास इकोटेक लिमिटेड के बारे में। दोनों शेयर्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रही थी कि विकास लाइफ केयर लिमिटेड या यूं कहें कि विकास मल्टी कॉर्प लिमिटेड और साथ ही साथ विकास इकोटेक लिमिटेड के अंदर क्या बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिल रही है और ये जो लोअर सर्किट हमें इन दोनों शेयर्स के अंदर देखने को मिल रहे हैं, ये गिरावट जो हमें देखने को मिल रही है ये कब जाकर रुकने वाली है। तो मैं अपना व्यू बताऊंगा आपको इन दोनों शेयर्स के ऊपर, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कह सकते हैं कि दोनों शेयर्स के अंदर प्रॉफिट बुकिंग चल रही है, काफ़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। लगभग 21 जनवरी से लगातार विकास लाइफ केयर के अंदर हमें लोअर सर्किट देखने को मिल रहे हैं। शेयर्स लगभग 25% से भी ज़्यादा डिक्लाइन हो चुका है, लेकिन अगर आपने विकास लाइफ केयर लिमिटेड के अंदर लॉन्ग टर्म पर्पज से Investment करा है तो शेयर्स फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को लॉन्ग टर्म पर्पज से होल्ड करके चलिए तो यहाँ पर आपको कभी भी लॉस नहीं होगा। मार्केट में एक चीज़ रिटेल इन्वेस्टर हमेशा से पैनिक ले लेते हैं, वो है यहाँ पर अगर आपने किसी भी पेनी शेयर्स के अंदर लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए Investment किया है, यानी कि अगर आपने 10 साल के लिए Investment किया है तो उसको हर दिन देखना बंद कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, सही कह रहा हूं मैं। यहाँ पर अगर आपने किसी भी पेनी शेयर्स के अंदर Investment किया है तो उसको हर दिन देखना बंद कर दीजिए, क्योंकि मार्केट में अप एंड डाउन्स तो यहाँ पर डेली बेसिस पर चलते रहते हैं और अगर आपको एक दिन भी किसी पेनी शेयर्स के अंदर लोअर सर्किट लगता है तो वहाँ पर इन्वेस्टर पैनिक लेने लग जाते हैं। लेकिन सबसे पहली चीज़ ये देखिए कि कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर कैसे हैं। जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि Vikas life care limited डेप्ट रिडक्शन का प्रोग्राम भी चला रही है और साथ ही साथ कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हमें देखने को मिल रहा है, जहां कंपनी का रेवेन्यू लगभग 1000% से और कंपनी का नेट प्रॉफिट लगभग 4000% से इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रहा है। तो यहां पर किसी भी प्रकार का पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। वहीं आज ही के दिन विकास लाइफ केयर लिमिटेड की तरफ से एक और बड़ी अनाउंसमेंट हमें देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं 1 फरवरी 2022 आज ही के दिन ये अनाउंसमेंट निकल कर आई है। जैसा कि आपको पता है कि विकास लाइफ केयर लिमिटेड ने काफ़ी ज़्यादा एक्विजिशंस अभी रिसेंटली करी है, जिसमें मेनली अगर एक कंपनी की बात करें जिसका नाम है GNCC gas solutions private limited, जिसकी एक्विजिशंस कंपनी ने यहां पर करी है, यानी कि majority stake NCC gas solutions private limited का विकास लाइफ केयर के पास ही हमें देखने को मिलता है। और उसी को लेकर फर्स्ट इन इंडिया में यहां पर कंपनी जो लोरा टेक्नोलॉजी है उसे एडॉप्ट करने जा रही है। मीटर इंटरफेस यूनिट्स की ये हमें प्रोसेस देखने को मिल रही है। और साथ ही साथ जैसा कि आपको पता है कि recently Vikas life care limited के पास में जो प्लास्टिक को रिसाइल करने का प्रोग्राम भी कंपनी चला रही है, उसमें इंडिया के अंदर इस कंपनी का काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दबदबा है। और आने वाले टाइम में जैसा कि आपको पता है कि प्लास्टिक रिसाइकलिंग पर बहुत ज़्यादा फोकस दिया जाना है, तो इस कंपनी को उसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो अल्टीमेटली जो ये न्यूज़ भी यहाँ पर निकल कर आई है, ये विकास लाइफ केयर लिमिटेड के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है। आप देख सकते हैं JNCC gas solution private limited successfully developed and integrated LoRa technology meter interface units and Indraprastha gas limited meters. तो यहाँ पर रिसेंटली जैसा कि आपको पता है कि विकास लाइफ केयर ने कुछ बड़ी एक्विजिशंस भी करी थी और कुछ बड़े टाइप भी यहाँ पर इसने करे हैं। लाइक ओएनजीसी के साथ में भी यहाँ पर हमें एक बड़ा टाइप कंपनी का देखने को मिल रहा है, तो इससे कंपनी को लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। कंपनी फंडामेंटल नंबर्स तो अच्छे हैं ही, लेकिन इस शेयर के अंदर वॉल्यूम बेस्ड काम थोड़ा सा अब हमें स्टेबल होते हुए देखने को मिल रहा है। अगर विकास लाइफ केयर लिमिटेड के आज के वॉल्यूम बेस्ड काम की बात करें तो आज के दिन हमें एनएसई और बीएसई के अंदर चौंसठ लाख क्वांटिटी इस शेयर की ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है, लेकिन जो भी क्वांटिटी आज के दिन ट्रेड हुई है हंड्रेड परसेंट डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। सबसे पहली चीज, अगर आप लॉन्ग टर्म पर्पज से बने हुए हैं तो यहाँ पर अपनी पोजीशंस को आप हंड्रेड परसेंट होल्ड करके चल सकते हैं, लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म पर्पज से बने हुए हैं तो यहाँ पर आप टाइम टू टाइम मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं। हालांकि इस को लेकर अभी भी 77% बाय की कॉल और 10% होल्ड की कॉल निकल कर आ रही है, यानी कि 87% एनालिस्ट अभी भी इस शेयर्स को फ्रेश बाइंग के लिए रिकमेंड कर रहे हैं। विकास लाइफ केयर लिमिटेड के अंदर एक ही चीज हमें जो नेगेटिव देखने को मिलती है वो है इसकी शेयर होल्डिंग्स पैटर्न। यहां पर प्रमोटर्स का स्टेक हमें सिर्फ 14.81% का देखने को मिलता है और पब्लिक इन्वेस्टर का स्टेक हमें 85% का देखने को मिलता है, लेकिन प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग्स को अपनी होल्डिंग्स को यहाँ पर स्टेबल रखे हुए हैं, यानी कि पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में इस क्वार्टर में यानी दिसंबर क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स को रिड्यूस भी नहीं किया है और ना ही इंक्रीज किया है। तो क्वार्टर फोर में ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कि क्या प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज करते हैं। अगर इंक्रीज करते हैं तो डेफिनेटली ये शेयर होल्डर्स के लिए एक पॉजिटिव साइन होगा। यदि आपने विकास लाइफ केयर लिमिटेड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो इन रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल को ध्यान में रखते हुए आप अपने रिस्क को विकास लाइफ केयर लिमिटेड के अंदर यहां पर मैनेज कर सकते हैं और अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं अनदर शेयर के बारे में जिसका नाम है विकास इकोटेक लिमिटेड। इस शेयर्स के अंदर भी लास्ट दो ट्रेडिंग सेशन से हमें लोअर सर्किट देखने को मिल रहे हैं, जिस कारण से बहुत सारे इन्वेस्टर्स के कमेंट निकल कर आ रहे हैं कि विकास इकोटेक लिमिटेड जो कंपनी फाइनेंशियली इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है और साथ ही साथ दो बड़ी अनाउंसमेंट रिसेंटली हमें विकास इकोटेक लिमिटेड के अंदर भी देखने को मिल चुकी है, जिसमें कंपनी डेप्ट रिडक्शन का प्रोग्राम चला रही है और क्वार्टर फोर के रिजल्ट के पहले ही कंपनी अपने पूरे डेप्ट को यहां पर रिड्यूस करने वाली है। साथ ही साथ कंपनी को सिंगल लार्ज ऑर्डर यहां पर हाथ लगा है जो कि अभी तक का सबसे बड़ा ऑर्डर है कंपनी के लिए। तो कहीं ना कहीं Vikas Ecotech limited short term में भले ही आपको यहां पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये शेयर्स भी काफी अच्छे रिटर्न्स आपको बनाकर दे सकता है। एक चीज को आपको हमेशा ध्यान रखना है, पेनी शेयर्स के अंदर आपको इतना ही इन्वेस्टमेंट करना है जितने रिस्क आप बियर कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी भले ही फाइनेंशियली काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है लेकिन मार्केट हर टाइम इसे एक्सेप्ट नहीं करता है। जी हाँ दोस्तों, जिस कारण से यहाँ पर ऑपरेटर भी हमें काफ़ी एक्टिव देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ इतना ही इन्वेस्टमेंट करिए जितनी आप रिस्क मैनेज कर सकते हैं और टाइम टू टाइम आप यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करना भी सीखिए, तभी आप मार्केट में आगे भी सर्वाइव कर पाएंगे।
देख सकते हैं ठीक तीन दिन पहले विकास इकोटेक लिमिटेड की तरफ से डेप्ट रिडक्शन प्रोग्राम्स को लेकर एक अपडेट भी डिक्लेयर करी गई थी और ये अपडेट मैंने आपके साथ शेयर भी करी थी और मैंने आपको बताया भी था कि क्वार्टर फोर में कंपनी क्वार्टर फोर के रिजल्ट के अनाउंस होने के पहले कंपनी अपने डेप्ट को पूरी तरीके से रिड्यूस करने वाली है, जिस कारण से क्वार्टर फोर के अंदर कंपनी जितना भी प्रॉफिट जनरेट करेगी अल्टीमेटली वह पूरा का पूरा प्रॉफिट हमें नेट प्रॉफिट के रूप में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलने वाला है। विकास इकोटेक का जो रिजल्ट यहां पर क्वार्टर थ्री का निकल कर आया है, जहां पर कंपनी का रेवेन्यू लगभग 130 परसेंट से और कंपनी का नेट प्रॉफिट 10,000 परसेंट से इंक्रीज होते हुए हमें देखने को मिला है। तो कंक्लूजन यही है कि यदि आप इन दोनों शेयर्स के अंदर लॉन्ग टर्म पर्पस से बने हुए हैं तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करके चल सकते हैं। यहाँ पर टाइम टू टाइम आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती रहेगी, लेकिन आपको यहाँ पर पैनिक नहीं लेना है। शॉर्ट टर्म पर्पस से अगर आप पोजीशंस बनाकर बैठे हैं तो यहाँ पर टाइम टू टाइम आप खुद भी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ में अगर आपने अभी तक अपस्टॉक्स जैसे इंडिया के लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।